कि नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विजय कुमार रहा है दोस्तों ओके लाइफ केर की पेपर प्लान बताने जा रहा है जो कि बिल्कुल सौट होगा हमारे यूटूब चैनल पर आप नए हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों मेरा मनना है कि किसी भी कंपनी में जाने से पहले किसी भी डायक्ट सेलिंग कंपनी में जुड़ने से पहले यह चार पीलर जरूर देख लेना चाहिए जैसे फर्स्ट भी है बस्ते होना चाहिए तीसरा पी है जो कंपनी का प्लान भी अच्छा होना चाहिए और प्रोडुक्ट का रेट वीम हमार्केट की देट में हैं तो दोस्तों ओके लाइफ केर में रेश्टेशन फिरी है जैसे ही आप रेश्टेशन करते हैं 500 बिजनेस वेल्यूम का आप प्रोड़क्ट परचेज करते हैं आपकी आईडिय अक्टिवेट हो जाता है इसके बाद आपको कंपनी साथ तरह की बेनिफिट देती है फर्स्ट इंकम है रिटेल प्रोफिट दोस्तों 15 से 40 परसेंट डिस्काउंट मिलता है रिटेल प्रोफिट इसको बोलते हैं रिटेल प्रोफिट अब जैसे कि मान लिजिए मर्पी 100 रुपीज है और डीपी प्रैस बें आपको 60 रुपीज में मिल जाता है कि किसी भी प्रोटक्ट कर ले लेते हैं जैसे मान लिजिए मर्पी 100 रुपीज है और डीपी प्रैस पर आपको 60 रुपीज में मिल जाता है आपको यहां पर 40 रुपीज डिस्कॉंट हो गया यह हो गया आपका रिटेल प्रोफिट सेकेंड इंकम की बात करों सेकेंड इंकम है एक्टी बोनस अब जैसे मान लिजिए आप यहां पर आप हैं और यहां पर टीम ए और टीम बी दोस्तों दोले का प्लान है जिनरेशन प्लान है और एस्टेविलिटी प्रांग है अब जैसे मान लिजिए पचीस सो बिजनस कभी भी पचीस सो बिजनस लेफ्ट में और बचीस सो बिजनस विल राइट में मैच करती है तो कंपरी आपको एक प्विट से एक वोनस प्विट को मतलब होता है थीन सो रुपह कम ज्यादा भी हो सकता है अगर आप आपके टीम में कि सभी मिला कि अगर पचास जार बिजनेस वेल्म लेप्ट और पचास जार बिजनेस वेल्म राइट मेंच होती है तो आपके टीम में यहाँ पे टोटल जो पोइंट एकांट होगा वो 20 पोइंट होता है और 20 पोइंट का बन जाएगा आपको 6,000 रुब्पे एक पोइंट का 300 रुए है तो 20 पोइंट का 6,000 रुपे दोस्तों आगे थर्ड इंकम है कंसी टेंसी बोनस कंसी टेंसी बोनस में अब जैसे माली जी आप यहां पे हैं टीम A में 25 बिजनस लेप्ट और 25 बिजनस राइट में अब जैसे माली जी एक्टी बोनस आपको 25 बिजनस 25 बिजनस में मैच करने पर आपको वन प्वेंट मिला ठीक उसी बिजनेस को आप अगर थीरी मंथ कंटीन्यू करते हैं तो आपको कंसीटेंसी बोनस स्टार्ट हो जाता है लमारिक कंसेटेंसी का नां से ही पता चलता है लगातार अब इनल्ग अब यहां पर एक्टी बोनस मिल था कंपटीर तों और यहां कंसीटेंसी बोनस मैं तो दोस्तों थीक तीन मेने आप रेगलर जैसे मैंटेन करते हैं अगर ज्यादा बिजनेस नहीं भी कर पाते हैं जैसे मान लेजेए तो एक पॉइंट होता है एक पॉइंट की कीमत होती है 1.5 रुपे और यहां पर आपको एक्टि बोनस पॉइंट भी बनेगा अगर मान लेजे पचास जार बिजनेस मैच करते हैं तो आपका भी समय पैंट एक्टि बोनस पॉइंट भी बनेगा तो यह आपको कि तीन हजार रुप्या एक्टिव बोनस प्वेंट हो जाएगा कि ठीक है दोस्तों अब नेक्स्ट इंकम की बात करें कि शुपर एक्टिव बोनस कि शुपर एक्टिव बोनस नाम से ही पता लग रहा है एक्टिव कंसीटेंसी और यह हो गया सुपर एक्टिव बोनस कंपनी की टर्नवर पे 15 परसेंट कंपनी के टर्नवर बाठती है अब जैसे मान लिजे यहां पर आप हैं जब कभी भी पचास हजार बिजनेस टीम ए में और पचास हजार बिजनेस टीम बी में मैच करती है तो आपको एक पउरंट सुपर एक्टिव बोनस बनता है आप एक पुएंट का मतला होता है दोस्तों यहां पर आप जैसे मान लिजेंंगे यहींदारे Incognить वहना तो 15000 पर सुपर एक्टिव बोनस और active bonus point भी 20 point बन जाएगा और consistency bonus 20 point बन रहा है तो total income यहाँ पर आपका 5000 हो गया यह super active bonus point active bonus point 6000 consistency bonus 3000 1500 कहीं साब से यहाँ पर total income आपका हो रहा है 14000 पर दोस्तों अगला जो income है पासमा income है car fund bonus car fund bonus का इसे मिलता है जैसे हम मान लिजे यहाँ पर है पिछले income जो है पिछला income जो है आपका super active किये थे 5000 left right match करने पर ठीक उसी business को company कहती है three month यानि तीन मेहने आप maintain कर देते हैं तो आपको car fund मिलना शुरू हो जाता है car fund दोस्तों सारे 7% company की turn over पे बाटती है उन लोगों को जिनके पास car fund bonus achieve किये होते है तो दोस्तों जैसे माली जा आप यहाँ पर है team A में पचास हजार business value team B में पचास हजार business value match करती है तो आपको एक point car fund bonus दिया जाता है जिसकी कीमत है 4,000 रुपे यहाँ पर एक्टीव bonus point भी 20 बिस point बनता है जिसका कीमत है 6,000 रुपे और consistency bonus भी 20 बनेगा जिसका बनेगा 3,000 रुपे और super active बोनस आपको 5000 यह total income यहाँ पर 18,000 रुपे होता है अब next छठा income की बात करूं कमपनी कहती है जैसे आपने car fund के लिए 3 मेना maintain किया वैसे same business पर आप पचास हजार left और पचास हजार right शेम business आपको 6 मेना और maintain कर दीजिए six month तो यह आपका house fund बोनस से start हो जाएगा तो दोस्तों यह six month team A में और team B में पचास हजार पचास हजार business में यह maintain करते हैं तो आपका अब दोस्तों यहाँ पर calculation करते हैं टोटल income अब जैसे मालेजिए कि एक्टी बोनस प्वेंट कि बीस प्वेंट बनता है छे हजार पर यह हो गया कंसीटेंशी बोनस बीस प्वेंट तीन हजार पर कंसीटेंशी बोनस हो गया शूबर एक्टी बोनस एक प्वेंट बना पांस हजार पया यह हो गया कार फांड बोनस एक प्वेंट बनता है चार हजार पया यह हो गया हौस फंड का एक प्वेंट 35 बै टूटल इंकम यहां पर दोस्तों 21,500 ब्या की होती है बाकी बिजनेस के उपर है जितना बिजनेस करेंगे उस हिसाब से आपकी इंकम होगी दोस्तों साथ में इंकम की बात करूं तो यह फ्लेक्सी बोनस फ्लेक्सी बोनस की बात करूं फ्लेक्सी बोनस का मतलब होता है दोस्तों जैसे मान लिजे बात करते हैं डायर्ट सेलिंग में जैसे कि बहुत से कंपनी तो बोलते हैं कि रोयल्टी इंकम भी देते हैं लेकिन जैसे रॉयल्टी इंकम दोस्तों मिलता नहीं है तो यहां पर दोस्तों क्या फ्लेक्शी इंकम का मतलब है जैसे रोयल्टी इंकम अब जैसे मान लिजे आपके अधी में जो डारेक्ट एस्पंसर होंगे कि उसके काम करने पर उसकी जो टर्णावर्वर्ग होगी अब जैसे मान लिजिए किसी भी लेग अगर काम नहीं कर रहा है सिंगल लेग भी काम कर रहा है और यह सिंगल लेग यहां पर तीस लाग का बिजनेस पर कमा रहा है तीस लाग मंतली इंकम कर रहा है तो आपको इसका 10% आपको भी मिलेगा और ठीक उसी तरह जितने भी आपके स्पॉंसर होगा डारेक्ट इस्पॉंसर उस पर 10% आपको मिला करेगा उसको बोलते हैं फ्लेक्सिव इंकम दोस्तों पलान अगर अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब थैंक्यू